दोस्तो आज हम जानेंगे भारत के पांच ऐसे रहसमी मंदर जिसमें चुपे हैं कई राज चलिए जानते हैं हमारे देश में आपको कई मंदर दिखेंगे जो किसी चमतकार से कम नहीं लगते इनमें से कई मंदर हैं जो हजारों वर्स पहले बनाए गए थे और हर मंदर के निर्मार से जुड़ी एक अपनी अलग कहानी भी है आज हम आपको ऐसे ही पांच रहसमी मंदरों के बारे में बताएंगे जिसमें कई राज चुपे हुए हैं नमबर एक पर आता है कामाख्या देवी मंदर जो है गोहा हाटी में इस मंदर की गिनती 51 सक्ति भी ढोमे की जाती है कहा जाता है कि हर वर्स सावन के दौरान माता को मासिक धर्म होते हैं जिसके कारण यह मंदर तीन दिन के लिए बंद गर दिया जाता है अगले नमबर पर है कर्णी माता मंदर जो कि राजस्तान में इस्तित है इस मंदर में 20,000 चुए हैं और इन चुओं का जूटा भोजन इस मंदर के परसाद के रूप में पितरित किया जाता है बीस हजार चुओं में से कोई भी एक चुओं मर जाता है तो उसके स्थान पर एक सोने का चुओं रखा जाता है दोस्तों अगले नमबर पर आता है ज्वाला मुखी मंदिर मानिताओं के मताबिक माता सती के जीव के प्रतीक के तौर पर ज्वाला मुखी मंदिर में धर्ती से ज्वाला निकलती है मंदिर में निकलने वाली ज्वालाएं कहां से उत्पन होती हैं और इसका रंग कैसे परवर्तित होता है यहां किसी को नहीं पता दोस्तो अगले नमबर पर है मेंधीपुर बालाजी मंदिर कहा जाता है कि इस मंदिर में आते ही लोगों के सरीर से बुरी आत्माएं और बूत्पसाज पीड़त वक्ती के सरीर से निकल जाती है और इस मंदिर में रात में कोई नहीं रुकता और खा जाता है कि यहां का परसाद भी धर लेकर नहीं जा सकते दोस्तो अगले नमबर पर है काल भैरव मंदिर जो कि मद्ध प्रदेश के उज्जेन में इस्तित है दोस्तो ये मंदिर भी काफी प्राचीन है का जाता है कि सराब के प्याले को काल भैरव की प्रत्मा के मुक्से जैसे ही लगाते हैं वह एक पल में गायव हो जाता है